दूस्तों, भगवान शी कृष्णी के पत्नी और द्वारिका की रानी शी रूपमणी के नाम से क्वेश्य को बुलाने का सहस किस में था। आज हम आपको शी रूपमणी कृष्णी के जीवन से जुड़े एक ऐसे चौकाने वाले रहस्य के बार में बताएंगे, जिसे सुनने के बाद आज भी लोग शी कृष्णी की रूपमणी और शक्ती देवी रूपमणी के बार-बार प्रणाम करते नहीं थकते। जो लोग आज भी उन्हें आप महिला समझते हैं, उनसे गलती हो जाती है। और उन्हें ये सच्चाई ध्यान से सुनने चाहिए। एक दिन जब शीरूपमणी कृष्णी के त्यन तनन्य प्रेम भक्त तुकाराम, अभंग, अर्थात, भगवान विठ्थल की स्थूति का रहे थे। तब ही पंडरपुर की उस समय की सबसे खुबसूरत लड़की जो एक वैश्या थी तुकाराम के पास आई। बहुत देर तक उसकी नजरे तुकाराम पर थी क्योंकि उससे एक आलोग की चमक रिकल रही थी। ऐसी अफ़ाहे भी थी कि उसके पास देवियों शक्तिया थी। इसलिए वैश्या तुकाराम को पसंद करने लगी क्योंकि वह आम आदमे की तरह नहीं थे। जब तुकाराम ने अपना अभंगगान पूरा किया और सामने बैठी वैश्या के और देखा तो उनके आखे चौन गया गई। अचानक उनके चेहरे के भाव बदनने लगे। व उन्होंने देखा कि समस्त ब्रह्मांड की माता महलचमी शी रूपमण उनके सामने खड़ी है और उन्हें देखकर मुस्कुरा रही है। तुकाराम ने उनको स्वागत क्यों रोते हुए पूछा मेरी मा रूपमणी आप तो यहाँ है लेकिन आके विशास्वत पती शी हरी जी विठल कहां है यह सुनकर वैश्य को बड़ा सद्मा लगा उसे खुद पर शर्म महसूस हुई और उसे अपने गलते का एसास हुआ रानी रूपमणी तता भक्त तुकाराम की क्रिपा से यह पूर्णत निश्पाम तता प्रतिवरता हो गई क्योंकि सदाचारी भक्त उस लिला से तुकाराम ने जान भूचकर इस्त्री को रूपमणी नहीं खा दरसल तुकाराम को एक अज्यानी और दुष्ट मांसिक्ता वाली महिला से बचाने के लिए देवी रूपमणी स्यम प्रकट हुई और उन्हें अपना महाशक्ती रूप दिखाया इस पूरी लिला मे कोई भी कृष्ण नहीं है क्योंकि जब भक्ति की रक्षा की बात आती है तो देवी रूपमणी भी शिकृष्ण को छोड़कर अपने भक्ति के पास भाग आती है ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में बताना मत भूलेगा धन्यवाद